Good morning friends, I am here with a new video. सजगता, अवेयरनेस। थोड़ी इसमें स्पेलिंग मिस्टेक है, तो इसमें ये यहाँ अवेयरनेस की स्पेलिंग है, थोड़ी सी मिस्टेक है इसमें, तो आप सुधार लीजिएगा इसको। ये ए डब्ल्यू ए आर ई आएगा। हाँ, तो ये अवेयरनेस है। एक अध्यापक होता है वो एक दीपक की तरह है, उस दीपक से अनेक दीपक जलते हैं। अगर अध्यापक में ही ज्ञान नहीं होगा, जैसे दीपक में प्रकाश नहीं होगा, खुद नहीं जलेगा तो दूसरों को क्या जलाएगा। ऐसे ही अगर अध्यापक में भी ज्ञान नहीं होगा, अध्यापक में स्वयं में ज्ञान नहीं होगा, तो बालकों का विकास कैसे करेगा, उनको क्या ज्ञान देगा। इसलिए अध्यापक को स्वयं ज्ञानी होना जरूरी है, उसमें ज्ञान होना जरूरी है। इसीलिए ज्ञान कैसे आएगा, वह सजग रहे, अवेयर रहे। तो एक अध्यापक को अपने विषय के अतिरिक्त और क्या-क्या ज्ञान होना चाहिए, वो इसके अंतर्गत आता है। सजग रहने के लिए उसको शिक्षण विधियों का ज्ञान होना चाहिए, नवाचार हैं, नए नए प्रयोग हैं, वैज्ञानिक आविष्कार हैं, समाज की बुराइयां हैं, अंधविश्वास हैं आदि के जो ये चीज़ें हैं उनके प्रति सजग होना पड़ता है, अवेयर होना पड़ता है। इनके खिलाफ कई बार अभियान भी चलाने पड़ते हैं, तभी वह छात्रों को समाज में जो विपरीत परिस्थिति आती है उनमें उन, उनका कुशलतापूर्वक सामना करने के लिए तैयार करता है। तो एक अध्यापक को सजग रहने के लिए क्या-क्या चीज़ करनी चाहिए, क्या प्रयास करने चाहिए, चलो उनको देख लेते हैं। हिंदी में इसमें आराम से दिया हुआ है, मैं बोल के बता देता हूँ। कई दोस्त हैं हिंदी इसको देवनागरी लिपि पढ़ना नहीं जानते, लेकिन बोलना जानते हैं, उनको बोलते हैं। उससे डेली समाचार पत्र पढ़ने चाहिए, नित्य समाचार पत्र पढ़ते पढ़ने चाहिए। डेली डेली न्यूज़पेपर आता है, उसको डेली पढ़ना चाहिए। समाज की विभिन्न गतिविधियों में भाग लेना चाहिए। समाज में कोई भी ब्याह, शादी, सगाई, उस जितनी भी गतिविधियां होती हैं समाज की, उसमें जाना चाहिए। ज्ञानवर्धक पुस्तकों व विषय से विषय से संबंधित नए ज्ञान हेतु संदर्भ पुस्तकों का अध्ययन करना चाहिए। विषय की पुस्तकें तो, तो पढ़ी रहे हैं, लेकिन उससे संबंधित और भी पुस्तकें हैं, रेफरेंस बुक्स हैं, उनका भी अध्ययन करते रहना चाहिए। सामाजिक सर्वेक्षण कर सर्वे करना, समाज की आवश्यकता व समाज में व्याप्त बुराइयों इत्यादि का पता लगाना चाहिए व उसके संभावित समाधान ढूंढने चाहिए। जो सोशल इविल्स होते हैं उनके डिवोल्यूशन के लिए आपको प्रयास करने चाहिए, समाधान ढूंढने चाहिए, सर्वे करना चाहिए हैं क्या क्या सामाजिक बुराइयां और उनका उन्मूलन कैसे हो सकता है। विद्यालय में जो विद्यालय में स्कूल में जो को करिकुलर एक्टिविटीज़ होती हैं उनमें भाग लेना चाहिए, बढ़ चढ़ कर भाग लेना चाहिए। सह सहगामी क्रियाओं में बढ़ चढ़ कर भाग लेना चाहिए, खेलकूद में भाग लेना चाहिए, निबंध प्रतियोगिता, वाद विवाद प्रतियोगिता, जितनी भी प्रतियोगिता होती है उनमें बढ़ चढ़ कर बढ़ चढ़ कर भाग लेना चाहिए, छात्रों को भी प्रोत्साहित करना चाहिए। स्वयं आदर्श उदाहरण बनकर छात्रों को प्रेरित करना चाहिए। छात्रों के छात्रों के सामने आदर्श बनकर रहे तो छात्र ऐसा सोचे मुझे गुरुजी जैसा बनना है, सर जैसा बनना है।
आगे छात्रों के स्वास्थ्य एवं स्वच्छता के प्रति सजग रहना चाहिए। नित्य उनका नहाने धोने का सफाई है कि नहीं है, उनके नाखून कटे हुए हैं कि नहीं, बाल करीने से सजे हुए हैं नहीं है, कपड़े धुले हुए हैं नहीं, बच्चा रोज़ नहा रहा नहीं, ये सब चीज़ें आपको देखनी है। ऐसा नहीं है अपना कोर्स पूरा कर दिया, बच्चा आया स्कूल में उसको पढ़ा दिया और घर भेज दिया, नहीं, उसके जो बच्चे ने बच्चे के जो स्वास्थ्य है उसका भी ध्यान रखना है। स्वास्थ्य परीक्षण डॉक्टर आके करते हैं वो तो है ही है, लेकिन आपको स्वच्छता भी देखनी है कि अगर गंदगी रहेगी, गंदा बच्चा रहेगा तो बीमार भी ज़रूर होगा, तो इसलिए वो स्वच्छ रहे तो स्वस्थ भी रहेगा। विद्यालय के अतिरिक्त पड़ोस, कस्बे, गांव इत्यादि में सक्रिय रहना चाहिए। विद्यालय में तो आप सक्रिय हैं, एक्टिव हैं, अपने पड़ोस में भी, अपने शहर में भी या गांव में है, इसमें आपको टाउन में या कहीं भी है आपको एक्टिव रहना चाहिए। शिक्षण से संबंधित यानी टीचिंग से संबंधित नई खोजें हैं, सेमिनार है, वर्कशॉप है, वर्कशॉप है इत्यादि में भाग लेकर नवीनतम विधियाँ, लेटेस्ट टेक्निक्स आती हैं, मेथड आते हैं पढ़ाने के, सहायक सामग्री का ध्यान रखना चाहिए, टीचिंग एड्स हैं उनका भी ध्यान रखना चाहिए। छात्रों को शैक्षिक भ्रमण टूर के ऊपर ले जाना, शैक्षिक क्षेत्रीय भ्रमण व सामाजिक सर्वेक्षण हेतु ले जाना चाहिए। इस प्रकार अध्यापक विभिन्न तथ्यों के प्रति सजग रहकर संस्कृति की सुरक्षा, हस्तांतरण, परिमार्जन करने में सहयोग देता है। तो आप क्षेत्रीय या आसपास के एरिया में भ्रमण पर ले जाते हैं, टूर पर ले जाते हैं और उनको सर्वे कराते हैं कि यहाँ की जाति जनजाति है किस तरीके से निवास करते हैं, उनमें क्या क्या सामाजिक बुराई है, तो एक या क्या क्या अच्छाई है, पर्यावरण के बारे में कोई सर्वेक्षण कर लिया, तो आसपास आप बच्चों को घुमाते हैं तो बहुत ज़्यादा ज्ञान प्राप्त होता है कक्षा कक्ष के अलावा। चलिए दोस्तों, अब इसके हम 20 प्रश्न हल करते हैं, शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले फ्रेंड्स मेरा आग्रह है कि आप अगर नए हैं मेरे चैनल पर तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो टिल एंड देखिए, शुरू से अंत तक वॉच कीजिए, देखिए। देखिए पहला प्रश्न है, छात्रों में सजगता के विकास से अध्यापक चेतना का स्थानांतरण पीढ़ी दर पीढ़ी कर सकते हैं। छात्रों में अगर अवेयरनेस का विकास होगा तो ये चेतना का स्थानांतरण पीढ़ी दर पीढ़ी कर सकते हैं। इसका आंसर होगा दोस्तों बिल्कुल ठीक, बिल्कुल सही बात है। छात्रों में सजगता होगी तो उनकी चेतना का, अवेयरनेस का स्थान स्थानांतरण है पीढ़ी दर पीढ़ी हो जाएगा। पर्यावरण की जानकारी के लिए छात्रों को नगर के भ्रमण के लिए ले जाया जाना चाहिए, विशेष अवसरों पर यदा कदा सदैव प्राय। ये देखो सदैव तो दोस्तों फिर पढ़ाई कब होगी, कभी कभी ले जाना चाहिए भी ठीक है, प्राय भी ठीक है, लेकिन अगर विशेष अवसरों पर ले जाना चाहिए, विशेष अवसर हों कि आज ये फलाना त्यौहार है, आज ये हरियाली तीज है, चलो आज बच्चों को लेके चलते हैं, हरियाली से संबंधित उत्सव है, तो ऐसे जो विशेष अवसर हैं उनके ऊपर बच्चों को पर्यावरण की जानकारी के लिए नगर के भ्रमण पर ले जाना चाहिए।
तीसरा प्रश्न है, जागरूकता का पाठ सबसे पहले बालक को अपने घर से ही सीखना चाहिए। ये बिल्कुल ठीक बात है दोस्तों, उत्तर आएगा ए। चौथा प्रश्न है, एक शिक्षक के नाते आप सामाजिक कुरीतियों को कैसे दूर कर सकते हैं? टीचर हैं आप, सामाजिक कुरीतियां हैं, बुराइयां हैं, उनको कैसे दूर करेंगे आप? तो दोस्तों ये सारे चीज़ हैं, ये सारी चीज़ पढ़ लीजिए, सारे विकल्प हैं। तो इसमें सबसे अच्छा आंसर है वो ये है, जन चेतना जागृत करने का प्रयास करेंगे। जन चेतना जागृत होगी तो ही ये दूर हो सकेंगे। आप खुद संकल्प, समाज सुधार का संकल्प ले लेंगे, हालांकि खुद सुधरेंगे जग सुधरेगा, ये बात सही है, लेकिन एक शिक्षक हैं तो एक बड़े एरिया में जाके आप जन चेतना जागृत करेंगे। सिर्फ पोस्टर से भी काम नहीं चलेगा और कुरीतियाँ दूर नहीं हो सकती, आप चुपचाप बैठे रहेंगे ये भी ठीक नहीं। तो जन चेतना जागृत करने का प्रयास करेंगे, बच्चों में, उनके पेरेंट्स में, पूरे गांव में या कस्बे में जहाँ भी हैं, जन चेतना जागृत करेंगे। चलिए पांचवा प्रश्न देखते हैं। आपके अनुसार चेतना व जागरूकता महत्वपूर्ण है समस्त जीवन, यहाँ हेतु लिख लीजिए दोस्तों, समस्त जीवन हेतु, शिक्षण हेतु, परिवार परिवार हेतु, किसी के लिए नहीं। तो इसका दो, दोस्तों उत्तर आएगा ए, चेतना व जागरूकता समस्त जीवन हेतु महत्वपूर्ण है। छठा प्रश्न है, जन चेतना जागृत करने के लिए जागृत करने के लिए शिक्षक को चाहिए कि वह, इसका आंसर देख लीजिए दोस्तों, आप सारे ऑप्शन पढ़ लीजिए, इसका आएगा सामाजिक कार्यों में सक्रिय रहे, जनमानस से विमुख रहे, जनचेतना पर लेख प्रकाशित कराए, इसे तो जगह जगह व्याख्यान दे, तो ये सटीक नहीं है। सबसे अच्छा आंसर है सामाजिक कार्यों में सक्रिय रहे, एक्टिव रहे। सातवां प्रश्न है, विद्यार्थियों को, को विषय का चयन करना चाहिए। सही उत्तर आएगा दोस्तों उनकी क्षमता व रुचि के अनुसार। माँ बाप थोपे वो भी नहीं होना चाहिए। उपयोगिता कि मैं तो साइंस अच्छी है तो साइंस ही लेना चाहिए, या आर्ट्स अच्छी है आर्ट्स, ऐसे नहीं। अभिभावक पेरेंट्स भी कई बार रुचि लाते हैं, और ये बात सत्य भी है, अधिकांश पेरेंट्स पहले ही तय कर लेते हैं थ्री इडियट की तरह कि मेरा बच्चा डॉक्टर बनेगा या इंजीनियर बनेगा, पहले ही तय करके बैठ जाते हैं। या टीचर से दिशा निर्देश ले लेते हैं कि सर क्या गुरुजी क्या करूं क्या करूं, वो ठीक है, आप लेना चाहिए। अब अगर आप भ्रमित हैं, कंफ्यूज हैं, तो आप लेना चाहिए, आपको जो निर्देश है या गाइडेंस लेना चाहिए। नहीं तो आपकी अगर रुचि है, आप भ्रमित नहीं है, तो अपनी क्षमता आप कितना कर पाएंगे, किसी मैथ्स में आप होशियार हैं तो आप मैथ्स लीजिए, नहीं है तो मत लीजिए, ठीक है। तो अपनी क्षमता है और आपका इंटरेस्ट है, उसी के अनुसार आप विषय, आपको विषय का चयन करना चाहिए। एक अध्यापक के लिए राजनीति में सक्रिय सक्रियता से भाग लेना आपकी निगाह में दोस्तों बिल्कुल अनुचित है। सीधा उत्तर है, राजनीति में सक्रिय सक्रियता से भाग बिल्कुल नहीं लेना चाहिए अध्यापक को। शिक्षक को ज्ञानार्जन के लिए क्या करना चाहिए? पुस्तक इकट्ठी करनी चाहिए, सदैव प्रयासरत, सदैव सजग रहने वाला, ध्यान नहीं देने वाला। तो दोस्तों ज्ञान अर्जन के लिए है ना, अब कहीं भी ज्ञान मिले उसको प्राप्त करने के लिए टीचर को सदैव सजग रहना चाहिए, सजग रहने वाला होना चाहिए। तो सही उत्तर आएगा इसका। क्वेश्चन टेंथ, समाचार पत्र में आप किस प्रकार के समाचारों को विशेषतः पढ़ते हैं? अब दोस्तों आप कुछ भी पढ़ते हो, विषय संबंधी पढ़ो, शेयर बाजार या खेल कूद से संबंधित पढ़ो, बम्पर ड्रा पढ़ो, राजनीति पढ़ो, खेल कूद संबंधी पढ़ो, लेकिन आप अगर टीचर बनना चाह रहे हैं या टीचर हैं तो आपका आंसर देना चाहिए, देना पड़ेगा ए, तभी आपको नंबर मिलेंगे। तो समाचारों को, किस समाचारों को देंगे आप महत्व? कि हम तो विषय संबंधी समाचार पढ़ते हैं। ग्यारहवां प्रश्न है, आपको छात्रों के दांत, नाखून, आंख, बाल तथा शरीर के अन्य अंगों की सफाई की ओर भी सजग रहना चाहिए। आपकी क्या राय है? क्या राय है आपकी? यह अध्यापक का कार्य नहीं, यानी पेरेंट्स का है। कभी कभी इस ओर ध्यान देना चाहिए। अध्यापकों इस ओर सदैव सजग रहना चाहिए, बिल्कुल सही बात है। क्यों? कि बच्चे स्वस्थ रहेंगे, स्वच्छ रहेंगे तो स्वस्थ भी रहेंगे। इसलिए नियमित आप, हम भी जब पढ़ते थे तो नाखून चेक करते थे सर लोग, दांत भी चेक करते थे कि हमने ब्रश किया कि नहीं किया है, हाँ आँख ढंग से धुली हुई है कि नहीं, सभी बाल चेक रूखे हैं या तेल डाला है कि नहीं, सब पहले चेक करते थे। तो आज तो वैसे भी सफाई की तरफ विशेष ध्यान है बालकों का, पहले इतना नहीं होता था हमारे समय पर, लेकिन फिर भी अध्यापकों का कर्तव्य है कि वो इस ओर सदैव सजग रहें। कुछ कुछ बच्चे होते हैं वो बिना नहाए धोए आ जाते हैं, बिना सफाई के आ जाते हैं, उनको बार बार टोकें। ठीक है दोस्तों, आगे चलते हैं। बारहवां प्रश्न है, वे ही अध्यापक सफल हो पाते हैं जिनमें जवाबदेही, अकाउंटेबिलिटी की भावना होती है। क्या आप इस कथन से सहमत हैं? हाँ, हम सहमत हैं। इसका आंसर आएगा दे, हाँ सहमत है। शिक्षक को समाज के सामुदायिक कार्यों में खुलकर भाग लेने से क्या लाभ है? कम्युनिटी वर्क्स होते हैं, उसमें भाग लेने से क्या लाभ हैं? तो दोस्तों इसका आएगा सही उत्तर आएगा ए, वह समाज का अध्ययन अति निकट से कर सकेगा। समाज के साथ रहेगा, उनके कार्यों में भाग लेगा तो समाज का अध्ययन भी कर सकेगा। चलिए चौदहवां प्रश्न करते हैं। शिक्षक में सजगता तभी रह सकती है जब वह अपनी सभी प्रतिभाओं के विकास का प्रयास करे। इस हेतु जितने भी टैलेंट्स हैं उनका डेवलप, पूरी तरह डेवलपमेंट करें। जितनी भी प्रतिभा थोड़ी थोड़ी होती हैं तो क्या करना चाहिए उसको? तो उसको स स उत्तर आएगा दोस्तों। सभी विषय पढ़ने चाहिए व सहगामी क्रियाओं में भाग लेना चाहिए। थोड़ा थोड़ा ज्ञान सारा हो जाएगा तो ज़्यादा सफल हो जाएगा। चलिए आगे चलते हैं। पंद्रहवां प्रश्न है, समाज में व्याप्त बुराइयों का अध्ययन करने का उपयुक्त साधन है। छात्रों से संपर्क, अभिभावकों से संपर्क, सामाजिक सर्वेक्षण, पुस्तक। दोस्तों ये भी ठीक है, ये भी ठीक है, ये भी ठीक है, थोड़ा थोड़ा ये ठीक है, लेकिन सबसे अच्छा है आंसर आएगा इसमें स, सामाजिक सर्वेक्षण। सोलहवां प्रश्न है, अध्यापक के लिए अत्यंत उपयोगी है कि वह छात्रों से विचार विमर्श करे, प्रधानाध्यापक से नियम पूछे, साथी अध्यापकों के साथ बातचीत करें, कैंटीन जाकर चाय पिएं। इसका आंसर आएगा दोस्तों ए, छात्रों से विचार विमर्श करें। सत्रहवां प्रश्न करते हैं, क्वेश्चन सेवनटीन, रा, राष्ट्रीय शिक्षा नीति व कार्यक्रमों की जानकारी दर्शाती है क्या? शिक्षक की शिक्षा के प्रति सजगता, शिक्षक की राजनीतिक चेतना। दोस्तों इसका उत्तर तो यही आएगा। दो ऑप्शन और दिखा देता हूं आपको, शिक्षक की शिक्षा के प्रति सजगता। हालांकि अगला ऑप्शन मैं बताऊंगा वो और निकट है, लेकिन सबसे अच्छा ऑप्शन यही है। देखिए दो ऑप्शन है इसमें, शिक्षक की व्यावसायिक रुचि, शिक्षक की धनोपार्जन क्षमता। इसमें ये जो ऑप्शन है ना ये भी नज़दीक था, लेकिन वो पहला ऑप्शन ही ज़्यादा बेहतर है। चलिए आगे, चेतना एवं एवं जागरूकता महत्वपूर्ण है, तो ये उत्तर आएगा इसमें संपूर्ण जीवन हेतु। ये प्रश्न रिपीट रिपीट हुआ है, पहले भी इसका उत्तर हम दे चुके हैं। अगला प्रश्न है, चुनाव आयोग द्वारा चुनाव प्रक्रिया के संबंध में परिचय पत्र का प्रस्ताव आपकी दृष्टि में, तो ये देखो सरकारी कार्यक्रम है, एक अध्यापक हैं आप, तो इसको तो आप किंतु परंतु कर ही नहीं सकते। आपको क्या करना है, अच्छा प्रस्ताव है। और भी ऑप्शन है, इसका क्रियान्वयन सरल नहीं है, यह व्यर्थ का प्रस्ताव है, भारतवर्ष में बेईमानी रोक पाना मुश्किल है। इसका अब एक ही उत्तर आएगा, अच्छा प्रस्ताव है। अंतिम प्रश्न है, शिक्षक के रूप में बालिकाओं को प्रोत्साहन करेंगे, इसका आंसर सीधा है ए आएगा, स्वावलंबी बनने के लिए। अपने पाँव पे खड़ा होना सबसे ज़रूरी है। बालिकाओं की, बालिकाओं को प्रोत्साहन किस किसके रूप में करेंगे अपन, टीचर है तो कि बच्चियां स्वावलंबी बने, सेल्फ डिपेंडेंट हो, आत्मनिर्भर हो। तो फ्रेंड्स यह था लक्ष्य भाग छः। आपको पसंद आया हो तो आप इसे लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। ये अवेयरनेस है, सजगता, या आपको इंग्लिश में भी पढ़ाया, काफ़ी पढ़ाया जा चुका है, तो आप हिंदी में भी बताया है मैंने, हिंदी वाले स्टूडेंट्स का भी मैंने ध्यान रखा है। और अब को आप, अब तो आप लॉकडाउन खुल गए, आपको किताबें मिल गई होंगी, तो आप चैनल को देखते रहिए। जल्दी हम वो रीजनिंग या इंग्लिश शुरू करने वाले हैं। आप कमेंट सेक्शन में जाके बताएं कि पहले रीजनिंग, रीजनिंग शुरू करें या इंग्लिश शुरू करें।
हमारे साथ बने रहिए। आपको चयन के लिए अग्रिम शुभ अग्रिम शुभकामनाएं। धन्यवाद, नमस्कार।